जय श्री कृष्णा दोस्तों, हमारे B.S Sharma Bhardwaj चैनल में आप सभी दोस्तों का स्वागत है। दोस्तों, प्रदोष व्रत का और शिवरात्रि का बराबर का महत्व रहता है। दोस्तों, सावन के महीने में जितना शिवरात्रि का महत्व है, उतना ही प्रदोष व्रत का महत्व है। इस दिन अगर ये तीन बेलपत्र का उपाय किया जाए तो निश्चित रूप से सभी प्रकार की मनोकामना पूरी हो जाती है। पुत्र प्राप्ति का, संतान प्राप्ति का वरदान प्राप्त होता है। अगर किसी की शादी में रुकावट आ रही है, वो रुकावट भी दूर होती है। अगर किसी का कोक बंधन है तो वो कोक बंधन भी खुलता है, इसका सौ परसेंट फल प्राप्त होता है। दोस्तों, एक बार का ये उपाय सहस्रों उपायों के बराबर फल देता है। इसलिए प्रदोष व्रत में और प्रदोष काल में ही इस उपाय को करना है। दोस्तों, शाम को चार बजे से लेकर के और सात बजे के बीच में इस उपाय को कर लें। इसमें दोस्तों आपको करना यह है कि बेल पत्र के द्वारा भगवान शिव जी का उपाय मंदिर में जाकर के करना है। इस उपाय को शिवलिंग पर करें अथवा मंदिर नहीं जा सकते हैं, घर में शिवलिंग है तो घर के शिवलिंग पर ही कर सकते हैं। दोस्तों, जिन्होंने प्रदोष व्रत रखा है वो करें और जिन्होंने व्रत नहीं रखा है वो भी इस उपाय को कर सकते हैं। इसे पूरी श्रद्धा विश्वास के साथ में पति पत्नी या अकेले भी कर सकते हैं। दोस्तों, इसमें जो है पूर्ण विश्वास रखें, मन में संकल्प रखें कि इस व्रत को, इस उपाय को करने से निश्चित हमारी मनोकामना पूरी होगी। दोस्तों, इसमें आपको सामग्री क्या चाहिए? सबसे पहले तो आप चंदन का इंतजाम कर लें। पीला चंदन हो, सफेद चंदन हो, सफेद चंदन का चाहे पीले चंदन का इंतजाम कर लें। गंगा जल रखें, इत्र की व्यवस्था कर लें और बेल पत्र के पत्ते चाहिए। दोस्तों, शिवजी पर जो है जब भी बेल पत्र चढ़ाई जाती है, कभी अकेले बेल पत्र नहीं चढ़ाई जाती। हमेशा बेल पत्र जल की धारा के साथ में या कच्चे दूध में गंगा जल डाल करके या पंचामृत की धारा के साथ चढ़ाई जाती है। दोस्तों, भगवान शिव जी को बेलपत्र अति प्रिय है। बेलपत्र को लक्ष्मी जी का रूप भी माना जाता है। बेलपत्र को हमेशा जब भी आप चढ़ाते हैं तो इस बात का ध्यान रखें, एक डंडी में तीन पत्ते जुड़े होते हैं, उसे एक बेलपत्र कहा जाता है। अगर दो पत्ते एक पत्ते की डंडी है तो वो बेलपत्र नहीं मानी जाती, तीन पत्तों से होती है। तीन पत्ती लगी हुई एक डंडी को एक बेलपत्र माने और ध्यान रखें ये कटे पटे नहीं होने चाहिए। दोस्तों, कभी भी बेलपत्र को चढ़ाते हैं तो हमेशा इस बात का ध्यान रखें, इसमें चंदन आज ज़रूर लगाते हैं। ऐसी बेलपत्र नहीं चढ़ाई जाती और हमेशा चिकनी साइड नीचे की तरफ़ होती है। दोस्तों, बेलपत्र चढ़ाते समय आप इस बात का ध्यान रखें, इस उपाय में आपको एक से आठ बेलपत्रों की आवश्यकता पड़ेगी। एक से आठ बेलपत्र नहीं है तो इसका दूसरा रास्ता यह है कि आप बेलपत्र चढ़ाते समय जैसे आपने ग्यारह बेलपत्र ले ली या आपके पास में दस बेलपत्र हैं या सात बेलपत्र हैं, उनको आप जो है सामने एक बर्तन में जल रखें, उसमें थोड़ा सा दूध डाल दें, गंगा जल डाल दें, उसमें भिगो के रखें। और दोस्तों एक कटोरी में चंदन, उसमें इत्र डाल करके और गंगा जल डाल करके घोल लें और बेलपत्र के पत्ते पर आपको डंडी के द्वारा श्री राम लिखना है कि भगवान शिव जी को श्री राम अति प्रिय हैं, श्री राम को आराध्य मानते हैं और श्री राम लिख करके बेल पत्र को शिव जी पर चढ़ाना है। शिव जी पर चढ़ाते समय आप ओम नमः शिवाय का जाप करें, अपनी मनोकामना ज़रूर बोल के रखें कि आप पुत्र प्राप्ति के लिए कर रहे हैं, संतान प्राप्ति के लिए कर रहे हैं या किस मनोकामना से कर रहे हैं। जैसे आपने वो बेलपत्र चढ़ा दी, इस प्रकार से जितनी बेलपत्र उनको चढ़ा करके दोस्तों उनको उठा लें, फिर दोबारा से धो करके फिर उन पर लिखें। इस प्रकार से अगर जैसे आपने दस बेलपत्र लिए या ग्यारह बेलपत्र लिए तो उनको आप एक से आठ बार वापस दो दो के चढ़ा सकते हैं। दोस्तों, शास्त्रों के अनुसार अपनी चढ़ाई हुई या दूसरों की चढ़ाई हुई बेलपत्र को आप धो करके दोबारा से प्रयोग में ले सकते हैं, क्योंकि चढ़ी हुई बेलपत्र भी हमेशा पवित्र मानी जाती है, वो अपवित्र नहीं होती। एक बेलपत्र ऐसी ऐसे दोबारा चढ़ा सकते हैं। इस तरह से आप एक से आठ बार उन्हीं बेलपत्रों को वापस कर करके चढ़ा सकते हैं। चढ़ा करके लास्ट में जो है दोस्तों, आप उसमें से एक बेलपत्र उठा लें। अगर आपको जो है जैसे सारी पूजा हो गई है, भगवान शिव जी को सफेद वस्तु का मिठाई का भोग लगा दिया है, आरती करने के बाद में अपनी प्रार्थना करके एक बेल पत्र उठा के ले आए, उसे आकर के अपने पेट पर स्त्री को रात को बांधना है और दूसरे दिन उस बेल पत्र के पत्ते को उठा करके भगवान शिव जी के सामने पीपल हो पीपल के पेड़ पर रखे आए या जल में प्रवाहित कर दें। दोस्तों, एक बार इस उपाय को करने से निश्चित रूप से आपको मनोवांछित संतान की प्राप्ति होगी, कोख बंधन खुलेगा और सारी मनोकामना पूरी होगी। दोस्तों, अगर आपको हमारी वीडियो जानकारी अच्छी लगी हो, लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया सब्सक्राइब ज़रूर करें। आगे की वीडियो में और जानकारी के साथ मिलते हैं। आप सभी को जय श्री कृष्णा।